नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे बोल रहे हैं हम क्या, छत्तीसगढ़ का सामान्य परिचय, या इसी को बोल सकते हैं छत्तीसगढ़ का इंट्रोडक्शन। हालांकि ये जो वीडियो है इसको सबसे पहला बनाना चाहिए था, लेकिन हमने कहाँ किया, छत्तीसगढ़ के संस्कृति, छत्तीसगढ़ के लोक पर्व से शुरुआत किया था। उसके बाद हम कहाँ बढ़े थे, छत्तीसगढ़ के इतिहास के लिए। इतिहास में भी हमने सभी चीज़ों को देखा। उसके बाद हमने देखा था छत्तीसगढ़ का भूगोल। हम एकाएक देखें तो पूरा जो छत्तीसगढ़ का जो मेन पार्ट है वो सब पार्टों को हम कवर कर चुके हैं। आज हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ में सामान्य परिचय या छत्तीसगढ़ का सामान्य परिचय। उसके बाद हमारे पास केवल एक पार्ट और बच जाएगा, वो पार्ट रहेगा छत्तीसगढ़ में स्थानीय स्वशासन, या उसी को बोल सकते हैं पंचायती राज। तो अगला जो वीडियो आएगा उसमें एक वीडियो या फिर दो वीडियो आपके लिए किसके लिए रहेगा, पंचायती राज के लिए। क्लियर जी? तो चलिए बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का। क्लियर जी? पहला प्रश्न अपन लेते हैं। पहला प्रश्न <coughs> पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, छत्तीसगढ़ किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा या पश्चिम बंगाल। तो भाई अगर आपको ये पता करना है कि साझा किससे नहीं करता, तो आपको ये पता होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ किससे अपना सीमा साझा करता है। उसका मतलब आपको वो दूसरे रूप में बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य कौन है। तो आपको नाम पता होना चाहिए छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य कौन है। आपको मैं एकदम इजी सा ट्रिक दे रहा हूं। जैसे आप अभी थोड़े दिन, एक दो दिन पहले क्या मनाए हो, रक्षाबंधन मनाए हो। कुछ लोग अपने मामा घर गए होंगे, गए होंगे कि नहीं होंगे। अब वो मामा क्या होता है, वो आपको मामा हेल्प करेगा छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य के लिए। आप बोलोगे सर कैसे? वो ऐसे जैसे आपके दुनिया में सबसे प्यारे कौन होते हैं, मामा। क्यों? मामा पैसा भी देते हैं, नानी आपको डपट के खिलाती है। जब जाओगे तो एकदम सिंगल हड्डी जाओगे, संडवा काड़ी, और आओगे मस्त मोटा के भोकंड होके। आते कि नहीं आते जी? तो कौन? मामा। <coughs> आपको याद रखने मामा जी। तो ये जो मामा जी होते हैं, आप बचपन में उनके साथ झाऊ माऊ खेले हो कि नहीं खेले? झाऊ माऊ मतलब लुका छिपी, हाइड एंड सीक खेले हो ना जी। बस वही हमारा ट्रिक है, एकदम आसान सा। तो आपको पहले तो याद रखना क्या, हम साथ साथ है। क्या बोला मैं आपको, हम साथ साथ हैं। तो आपको याद रखना साथ, इस साथ से आपको याद रखना हम साथ साथ हैं, मतलब छत्तीसगढ़ के सात पड़ोसी राज्य है। सबसे पहले तो हमको ये याद होना चाहिए, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि हमारे कितने पड़ोसी राज्य हैं, तो मतलब वो बोल रहा है कि कितने के साथ सीमा साझा करता है छत्तीसगढ़, सात राज्यों के साथ अपना क्या करता है, सीमा साझा करता है। तो आपको ये याद होना चाहिए, उसी को हम लोग बोल सकते हैं क्या, छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य। एकदम इजी है भाई आपके लिए ट्रिक, तो आपको याद रखना ममा, मैं क्या बोला आपको, मैं ममा ममा <clears throat> उसके साथ आप क्या करते हो, ममा ते आ उ एंड झा उ। अब बोलोगे सर ये कैसा ट्रिक है, एकदम आसान ट्रिक है भाई। म से याद रखना मध्य प्रदेश पहला हमारा पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश। दूसरा म, <coughs> म से याद रखना हमारे लिए कौन सा, महाराष्ट्र। उसके बाद याद रखना <coughs> त, त से क्या याद रखना है हमको, तेलंगाना। उसके बाद याद रखना है क्या, तेलंगाना। उसके बाद याद रखना है हमको अ से आंध्र प्रदेश। उसके बाद याद रखना उ, उ से याद रखना है हमको क्या, उड़ीसा। उसके बाद देखना है क्या, झ, झ से याद रखना है हमको क्या, झारखंड। उसके बाद चलना है उ, उ से याद रखना है हमको क्या, उत्तर प्रदेश। <clears throat> ये हमारे क्या सात पड़ोसी राज्य हैं, तो वो सात आपको नेबरहुड जो स्टेट है वो याद रखने हैं। हम साथ सात है में सात हमारे क्या है, पड़ोसी राज्य हैं। अब ये देखते हैं कि इसमें कौन कौन नहीं है, तो देखो मध्य प्रदेश, उसके बाद उत्तर प्रदेश हमारा क्या है, पड़ोसी राज्य है, तेलंगाना भी पड़ोसी राज्य है, उड़ीसा भी है, पश्चिम बंगाल हमारा पड़ोसी राज्य नहीं है। तो क्या बोलता है, साझा नहीं करता है। तो साझा नहीं करता है किसके साथ, पश्चिम बंगाल के साथ। अब आप देखेंगे कि इसका डायरेक्शन किधर है, आपको पेपर में डायरेक्शन भी तो पूछ सकता है। तो उसके लिए चलते हैं हम दूसरे प्रश्न के लिए कि कौन सा, अगर आप देखोगे पड़ोसी राज्य है तो किस आपके डायरेक्शन में पड़ता है, और अगर ये सीमा बनाता होगा तो छत्तीसगढ़ के कितने जिलों के साथ अपना सीमा बनाता होगा। हर एक पड़ोसी राज्य का आपको काउंट करना पड़ेगा ना। तो चलिए उसके लिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। <coughs> अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, छत्तीसगढ़ अपनी पश्चिमी सीमा किस राज्य के साथ साझा करती है। मैं जब आपको क्वेश्चन लेता हूं ना, उतने टाइम देखता हूं कि बच्चे कहां कहां फंसते हैं, तो जो कंट्रोवर्शियल टाइप का कुछ क्वेश्चंस होता है उसको जरूर डालता हूं, ताकि आपके मन में जो इतने शंका हो ना, या पढ़ते समय जो डाउट होता है, उस समय तो कोमल सर आपके पास नहीं होते, तो अपन कोशिश करते हैं कि कोमल सर वो जो डाउट आपको बाद में होना उसको अपन सीधा कहाँ पे व्हाइट बोर्ड पे लेके आ जाते हैं। क्लियर जी, देखते हैं क्या बोल रहा है। <coughs> छत्तीसगढ़ अपनी पश्चिमी सीमा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए भाई, अब अभी क्या लिखे थे, ममा ते आउ एंड झाऊ। तो सबसे पहले तो अपन क्या करते हैं, छत्तीसगढ़ बनाते हैं।
ऐसे रब बना लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कई लोग को एकदम ऐसे रहता है कि सर बनाते नहीं हो, ढंग के नहीं बनाते हो करके। अरे भैया ढंग वाला वाली बात ही नहीं हैगा। आप अभी चित्रकला प्रतियोगिता में नहीं आए हो, चुपचाप आप ऐसा ही निकालो। अब भाई ऐसा ही निकलेगा मतलब पैसा पैसा, बोरी बोरी पैसा। तो आपको बोरी बोरी पैसा के बारे में सोचना है, वो आपके लिए मोटिवेशन है, उसके हिसाब से आपको आगे बढ़ना है। कैसे का मेरा चुपचाप दस परसेंट मेरे को भेज देना, मैं आपके लिए बोरा भेज दूंगा भाई। जब पैसा भरोगे ना बोरा में तो मैं बस आपके लिए बोरा सप्लाई करूंगा, तो मेरा मेरा दस परसेंट दे देना, क्योंकि अब मैं आपको पढ़ाया हूँ भाई। तो छत्तीसगढ़ के अपन प्रश्न फंसेंगे तो आप मेरे कॉल कर देना, मैं आपको यहाँ से नंबर दिलवा दूंगा। बस मेरे का बस अपना दस परसेंट दे देना। आगे चले क्या, आपके लिए दो संभाग तैयार। <coughs> उसके बाद तीसरा संभाग है हमारे लिए कौन सा, ये देखिए भाई, ये बन गया आपके लिए छत्तीसगढ़। आप बोल रहा है पश्चिमी सीमा में राज्य नहीं लगा हुआ है। देखिए हम क्या पढ़े थे, हमारा ट्रिक क्या था, मामा। अच्छा यहाँ पे एक कंफ्यूजन होगा तो उसके लिए अपन चलते आगे, थोड़ा सा इसको छोटा बना लेता हूं मैं। क्लियर जी, आपको स्पेस का थोड़ा ज़्यादा जरूरत पड़ेगा इसमें, ये वो लेकिन हमारे लिए डायग्राम काम का है भाई, जानबूझ के नहीं मिटाया ना। ये देखिए अभी अपन क्या करते हैं वो नहीं बनाते, अब आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है चीज़ें। देखिए अब हम पढ़े थे क्या, म म, उसके बाद क्या पढ़े थे ते, उसके बाद पढ़े थे आ, उसके बाद पढ़े थे क्या उ, उसके बाद पढ़े थे झा, उसके बाद पढ़े थे उ। तो ये हो गया आपके लिए क्या, ममा ते आओ एंड झाऊ। तो आपको <coughs> याद रखना, म से याद रखना आपको मध्य प्रदेश, आपको म से याद रखना महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, ते से याद रखना तेलंगाना, उसके बाद अ से याद रखना आपके लिए क्या, आंध्र प्रदेश, ठीक है जी। उसके बाद याद रखना ऊ से याद रखना आपके लिए क्या, उड़ीसा, उसके बाद झ से याद रखना क्या आपके लिए, झारखंड, क्लियर जी। उसके बाद ऊ से याद रखना क्या, उत्तर प्रदेश। अब इसमें दिक्कत ये होता है, कई बार हमको क्लियर नहीं होता सर कि किसका डायरेक्शन क्या है करके, इसीलिए इसमें आपको डायरेक्शन याद करने में आपको क्या होना चाहिए, सहूलियत होना चाहिए। देखिए आप अगर टोटल देख रहे हैं ये वाला आपके लिए डायग्राम कि सर मध्य प्रदेश इधर है, महाराष्ट्र इधर है, तेलंगाना इधर है, आंध्र प्रदेश इधर है, उड़ीसा इधर है, झारखंड इधर है, उत्तर प्रदेश उत्तर में। तो आपको सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक दिशा सूचक बनाना पड़ेगा। चलिए चलते हैं दिशा सूचक के लिए। अपन क्या करते हैं, पहले तो ऐसे कई लोग को उत्तर दक्षिण में भी कर कंफ्यूजन रहता है। मान लो पेपर देने गए और आपका मूड इस साइड है, दक्षिण साइड में, साउथ साइड में, आपको उत्तर इमेजिन नहीं होता। तो भैया उसके हिसाब से नहीं चलते, बस हमारा सीट कैसा रखा है हम सीट के हिसाब से चलते हैं। तो याद रखना ये हमारे लिए हमेशा क्या होगा, उत्तर। ये नीचे वाला हमेशा क्या होता है, दक्षिण। ये वाला हमारे हमारे लिए हमेशा क्या होता है, पूर्व। और ये होता है हमारे लिए क्या, पश्चिम। <coughs> क्लियर जी। अब देखते हैं क्या पढ़े थे हम लोग। अब चार डायरेक्शन और बना लेते हैं ऐसे बीच से। देखिए सबसे पहले क्या पढ़े थे, मामा। तो सबसे पहले तो याद रखना कि आपके लिए मध्य प्रदेश, उसके बाद याद रखना महाराष्ट्र, उसके बाद क्या पढ़े थे, तेलंगाना, उसके बाद पढ़े हैं आंध्र प्रदेश, उसके बाद पढ़े थे क्या, उड़ीसा। ये था ना जी, म मा ते आ उ एंड झा उ। बहुत ध्यान से पढ़े भाई, यहाँ से प्रश्न आपको फंसता है और आप उसमें फंस जाते हो। चक्रव्यूह है ये cgpsc और सीजी Vyapam, कब अपने हाथ में खुद ही को मार लोगे कुल्हाड़ी पता नहीं चलेगा आपको, ठीक है जी। तो आपको याद रखना है, यहाँ से डायरेक्शन देखिए <clears throat> डायरेक्शन के लिए चलेंगे तो ये आपके लिए मध्य प्रदेश होगा, ये आपके लिए क्या होगा, उत्तर पश्चिम। दूसरा याद रखना है महाराष्ट्र, ये आपके लिए पश्चिम, ये आपके लिए दक्षिण, तो ये लिए क्या हो जाएगा आपके लिए दक्षिण पश्चिम, <clears throat> ठीक है। उसके बाद तेलंगाना याद रखना भाई, कुछ बुक क्या लिखता है, तेलंगाना को इस साइड लिखता है, दक्षिण और पश्चिम में, दोनों दक्षिण पश्चिम नहीं आता। आपको आंध्र प्रदेश भी याद रखना है, आपको तेलंगाना भी याद रखना, ये दोनों आपको कहाँ पड़ता है, दक्षिण में। <clears throat> क्लियर जी। आपको याद रखना उड़ीसा, उड़ीसा तो पूर्व में ही पड़ता है, ये आपके लिए पड़ता है उत्तर पूर्व में। उसके बाद याद रखना उत्तर प्रदेश <laughs> किसमें पड़ता है आपके लिए, उत्तर में। क्लियर जी, डायरेक्शन क्लियर हुआ। आप कुछ लोग पढ़ रहे हैं यहाँ के कुछ भी आए बाएं बुक छापने वाले राइटर को, नाम ले दूंगा तो बेइज्जती हो जाएगा, लेकिन वो जब छापता है उसका आंसर नहीं लेता पीएससी, और मनमाड़े बच्चे उसी को फॉलो करते जा रहे हैं। अपने मन से नहीं करना है, बच्चों के आप जीवन के साथ नहीं खेल सकते। मैं चाहूंगा तो बोल सकता हूं, वो अपने बुक में लिखा है क्या कि आपके लिए जो महाराष्ट्र है पश्चिम साइड पड़ता है। आपको जब वो आंसर ले चुका है पीएससी पहले से ही कि उत्तर पश्चिम दिशा में क्या है आपके लिए महाराष्ट्र है, सॉरी मध्य प्रदेश है उत्तर पश्चिम में, और आपके लिए क्या दक्षिण पश्चिम में ऑलरेडी क्या है महाराष्ट्र है। तो भाई जब आंसर वो ले चुका है कि किसमें दक्षिण पश्चिम दिशा में आपके क्या पड़ता है महाराष्ट्र, तो ये बताओ पश्चिम दिशा में कैसे महाराष्ट्र आएगा, नहीं आएगा। आप अगर क्वेश्चन की प्रकृति देखें, प्रश्न की प्रकृति देखें, तब आपको समझ आएगा। देखिए प्रश्न पूछेगा कैसे, अगर आपको पूछेगा कि छत्तीसगढ़ के पश्चिम दिशा में निम्न में से कौन सा आपके लिए राज्य पड़ेगा, <coughs> ऑप्शन देखिए ए, बी, सी और डी। अगर मान लो ऑप्शन ए दिया है आपके लिए कहाँ, महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है आपके लिए आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है आपके लिए कौन सा, उड़ीसा, ऑप्शन डी है आपके लिए झारखंड। तो भाई इसमें तो पश्चिमी दिशा में है ना, लेकिन मैं, मैं प्रश्न में क्या पूछा हूं, देखिए इसमें प्रश्न में क्या लिखा था कि छत्तीसगढ़ अपनी पश्चिम सीमा किस राज्य के साथ साझा करती है। तो पश्चिम दिशा में इस साइड तो मध्य प्रदेश भी है जी आपके लिए, और यहाँ क्या है हमारे लिए, महाराष्ट्र है। तो याद रखना अगर इसको बीच से ऐसे क्या करोगे, इंटरसेक्ट करोगे, पश्चिम दिशा में छत्तीसगढ़ के एक भी आपके लिए राज्य नहीं आता। महाराष्ट्र नीचे है, पहले तो बता दे रहा हूँ, इसीलिए क्या आएगा, मध्य प्रदेश नहीं है, महाराष्ट्र नहीं है, तेलंगाना नहीं है, इनमें से कोई नहीं, ये आपके लिए आंसर है भाई। तो आप बहुत ध्यान से बनाएंगे। आप पढ़ते हैं लोकल राइटर के बुक और उसमें मर जाते हैं, जाके खुदे झपा जाते हैं, तो झपाना नहीं है, पहले से बता दे रहा हूँ। अगर ऑप्शन में मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र दोनों में से एक ऑप्शन है और आपको तीन ऑप्शन किधर है, या उत्तर का, दक्षिण का या पूर्व का, तो आपको लेना ही पड़ेगा मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। लेकिन अगर <coughs> आपको ऑप्शन में मध्य प्रदेश महाराष्ट्र के साथ इनमें से कोई नहीं है तो आप इसको आंसर लेके चलोगे, इसीलिए जानबूझ के प्रश्न में डाला हूँ। क्लियर जी, बताना मेरा काम और मानना आपका काम। क्लियर जी, नहीं तो हो जाएगा आपका काम तमाम। आगे बढ़े क्या, तो चलते हैं आगे। <coughs> चलिए भाई चलते हैं। उड़ीसा छत्तीसगढ़ के कितने जिलों के साथ अपना सीमा साझा करता है? ये तो पढ़े च नहीं है सर, तो इसमें हम तो मर जाएंगे सर। तो मरना नहीं है, मैं बता रहा हूँ भाई। देखिए ऐसा आपको याद रखना, इधर से क्या उत्तर, <coughs> सबसे पहले तो याद रखना पश्चिम दिशा में कोई हमारे लिए राज्य नहीं है। उत्तर में पड़ता है आपको उत्तर प्रदेश, ठीक है जी। नीचे में क्या पड़ता है आपके लिए, आंध्र प्रदेश। आपको इसी दक्षिण में एक और याद रखना है क्या, तेलंगाना। <clears throat> अब किसी कंफ्यूजन हो रहा होगा कि तेलंगाना को क्या लिखता है, दक्षिण पश्चिम लिखता है, और महाराष्ट्र को लिखता है किसमें, आपके लिए पश्चिम दिशा में। आप इंडिया का मैप जाके देखना गूगल पे या फिर इस, किस पे, विकीपीडिया पे, आप जब जूम करके देखेंगे ना तब आपको पता चलेगा कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश से एकदम लेफ्ट साइड में है और आंध्र प्रदेश ऑलरेडी किसमें है, दक्षिण दिशा में भाई। तो आपके लिए तेलंगाना भी क्या होगा, दक्षिण का आपके लिए राज्य होगा, ना कि वो दक्षिण पश्चिम का। मैं बता दे रहा हूँ, बाकी मानना और नहीं मानना आपके ऊपर है। चाहता तो मैं जैसे वो लिखा है भकाभक आपको लिख के बता देता, लेकिन मैं आपको मिसगाइड नहीं करना चाहता। मैं नहीं चाहता केवल एक या दो प्रश्न के वजह से आप बाहर हो जाए, आपको पूरे जीवन भर याद रहेगा अगर मैं गलत पढ़ा दूंगा तो। तो मैं गलत आपको नहीं पढ़ाना चाहता भाई, इसलिए बता दे रहा हूँ। क्लियर? आपको याद रखना उत्तर प्रदेश, आपको याद रखना आंध्र प्रदेश, आपको याद रखना तेलंगाना, याद रखना पश्चिम में कुछ नहीं है, आपको चार और याद रखना है। ठीक है जी। तो इधर क्या पड़ता है हमारे लिए, मध्य प्रदेश, इधर याद रखना है हमारे लिए क्या, झारखंड, ये याद रखना है हमको क्या, उड़ीसा। एकदम इजी है जी, आपको याद रखना। अब आपके लिए अगला प्रश्न का प्रकृति आप समझिए, वो क्या पूछ सकता है आपको कि उत्तर प्रदेश छत्तीसगढ़ के कितने जिले के साथ अपना सीमा बनाता है, या आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ के कितने जिले के साथ अपना सीमा बनाता है। देखिए भाई, जब अपन पढ़े थे तो देखिए <clears throat> ये देखो, ये ऐसा है, अगर इधर मध्य प्रदेश है तो ये क्या करेगा, ऐसे किसी ना किसी राज्य के साथ, सॉरी किसी ना किसी जिले के साथ क्या होगा, वो चिपका तो होगा ना। तो वही पूछ रहा है कि अगर ये हमारे पड़ोसी राज्य हैं तो कितने जिलों के साथ अपना सीमा बनाते हैं, तो उसी का आपको पूछ रहा है भाई, तो उसके हिसाब से आपको चलना है। क्लियर? ये तो आपको एकदम बिकट इजी है, बिकट आसान है, तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश पहला एक नंबर। ठीक है जी, एक ऊपर ले दूसरा नीचे ले तो एक, तो उत्तर प्रदेश छत्तीसगढ़ के एक जिले के साथ अपना सीमा बनाता है, बाउंड्री बनाता है। दूसरा आपको याद रखना आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ के एक जिले के साथ अपना क्या बनाता है, सीमा बनाता है। दूसरा याद रखना, आप देखो आप चले क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसा, तो ये एक बना रहा है तो ये कितना बनाएगा, दो। तो आपको याद रखना झारखंड छत्तीसगढ़ के दो जिलों के साथ अपना क्या बनाएगा, सीमा। सेम टू सेम आप चलना आंध्र प्रदेश से तेलंगाना के लिए, जब तेलंगाना कितने के लिए चल रहा है जी, एक जिलों के साथ अपना, सॉरी एक जिले के साथ अपना क्या बना रहा है, सीमा बना रहा है। वैसी तेलंगाना अपने कितने, दो जिलों के साथ क्या करेगा, अपना जीमा सा, सॉरी अपना सीमा साझा करेगा। अब चलते हैं हम लोग किसके लिए, महाराष्ट्र के लिए। <coughs> महाराष्ट्र, महाराष्ट्र क्या है भाई, दक्षिण पश्चिम में है। मैं बता दे रहा हूं, आप अगर कोई नॉर्मल किताब पढ़ रहे हैं उसमें अगर वो क्या देगा आपके लिए पश्चिम दिशा में, तो आप जानो आपका काम जाने, हम पढ़ा रहे हैं तो हम बता रहे हैं। ठीक है जी, आपको याद रखना एक दूनी दो, दो दूनी कितना होता है, चार। तो महाराष्ट्र छत्तीसगढ़ के चार जिलों के साथ अपना क्या बनाएगा, सीमा। और चार दूनी कितना होता है, आठ। तो आप आपको याद रखना उड़ीसा छत्तीसगढ़ के आठ जिलों के साथ अपना क्या बनाता है, सीमा बनाता है। क्लियर जी, आगे चले क्या, आप याद रखना हम आपको एक ट्रिक दिए थे क्या, हम साथ साथ है। तो ये पहले सात का मतलब क्या हुआ था कि छत्तीसगढ़ के सात पड़ोसी राज्य हैं। चूंकि हम किससे टूट कर अलग हुए हैं भाई, मध्य प्रदेश से टूट के अलग हुए हैं ना, तो हम तो मध्य प्रदेश के हमेशा साथ रहेंगे क्या। तो दूसरा साथ याद रखना कि मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के साथ आपके जिलों के साथ क्या बनाता है जी, अपना सीमा बनाता है। क्लियर। अब आपको अगर देखना है इसको तो देख भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो हमारे लिए उड़ीसा छत्तीसगढ़ के कितने जिलों के साथ अपना सीमा साझा करता है, आठ। आपको अगर सात पूछेगा तो सात किसके साथ कर रहा है जी, मध्य प्रदेश के साथ। आपको अगर <coughs> दो पूछ रहा है तो तेलंगाना भी है आपके लिए, और उधर से आपके लिए क्या है, झारखंड भी है। जो आपके लिए क्या रहेगा, ऑप्शन में रहेगा, विकल्प में रहेगा, आप उसको आंसर लीजिएगा। चार चार में तो अकेला कौन सा है, महाराष्ट्र। क्लियर जी। तो आपको ऐसे याद करना है। अब इसको देखते हैं कि किसी कंफ्यूजन हो सकता है कि सर ये कैसे कैसे मिलता है, तो उसके लिए भी अपन एक प्रबंध किए, तो करते हैं प्रबंध। तो प्रबंध करते हैं इसका। देखिए थोड़ा भी छोटा बना रहा हूँ भाई, ठीक है, उतने टाइम भावनाओं में बह गया था मैं और गड़बड़ा गया था बात पूरा। <clears throat> ऐसा रैंडम बना रहा हूँ भाई, एकदम ना चित्रकला टाइप नहीं है कि एकदम एज इट इज बना रहा हूँ सर ऐसे करके। बस ये बन गया हमारे लिए छत्तीसगढ़ के 28 जिले। क्लियर। अब देखिए हम क्या पढ़े थे, ममा। तो सबसे पहले क्या पढ़े थे, मध्य प्रदेश। दूसरा माह से क्या बोला था, अच्छा अगर मैं इसको ले रहा हूँ सेंटर, लो ये ले काट दिए, ठीक है जी। दूसरे में क्या आ रहा था, महाराष्ट्र। उसके बाद ते, ते से क्या पढ़े थे हम लोग, तेलंगाना। उसके बाद क्या पढ़े थे, आंध्र प्रदेश। उसके बाद क्या पढ़े थे, उड़ीसा। उसके बाद क्या पढ़े थे, झारखंड। उसके बाद पढ़े थे क्या, उत्तर प्रदेश। अब देखिए आपको काउंट करना है, यहाँ से एक प्रश्न आता ही है आपको जब भी पेपर थोड़ा हार्ड हो जाता है तो। तो आप सबसे पहले क्या याद कर रहे थे, उत्तर प्रदेश बनाता है एक, तो उत्तर प्रदेश केवल बलरामपुर के साथ अपना क्या बनाता है, सीमा बनाता है एक के साथ। तो आपको याद रखना है बलरामपुर। <coughs> दूसरा अपन चले किसके लिए, झारखंड के लिए। तो ये बलरामपुर के साथ, तो झारखंड एक बना लिया, और दूसरा किसके साथ चलना है आपके लिए, जसपुर। तो ये है आपके लिए जसपुर। अब ये जसपुर से कट जाएगा भाई, जसपुर आपके लिए काउंट नंबर वन हो जाएगा किसका, उड़ीसा, तो एक नंबर। दूसरा आपके लिए रायगढ़, तीसरा आपके लिए कौन है ये, महासमुंद। चौथा आपके लिए क्या है, गरियाबंद। और ये सुनो, ये आपको दिखाई दे रहा है भाई, ठीक है, ये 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 आपके लिए क्या है? धमतरी। तो अब धमतरी भी जो है उड़ीसा के साथ अपना क्या बनाता है? सीमा बनाता है। तो ये चलना है, ये हमारे लिए कितना हो गया? पांचवा नंबर। उसके बाद चलना है किसके लिए? छठवा। ये है आपके लिए कौन सा? कोंडागांव, तो ये छः। उसके बाद सात चलो किसके लिए? बस्तर। और उसके बाद ये क्या है आपके लिए? सुकमा। सुकमा भी बनाता है किसके साथ? उड़ीसा के साथ, तो ये हो गया आठ। उसके बाद देखना है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश कितना था? केवल एक के साथ, तो ये केवल किसके साथ बनाता है? सुकमा। उसके बाद क्या देखना है? तेलंगाना। तो तेलंगाना सबसे पहले तो सुकमा के साथ बनाएगा एक, उसके बाद किसके साथ बनाएगा? बीजापुर के साथ। उसके बाद फिर बीजापुर को काट देना है। क्लियर जी? तो अगला आ जाएगा महाराष्ट्र। तो पहले किसके साथ? बीजापुर। दूसरा आपके लिए किसका? नारायणपुर। तीसरा याद रखना आपको कांकेर, और चौथा याद रखना किसका? राजनांदगांव। अब राजनांदगांव <coughs> किसके साथ? दो राज्यों के साथ अपना क्या बनाता है? सीमा। देखिए पहला पहला है आपके लिए राजनांदगांव, दूसरा है आपके लिए कौन सा? कबीरधाम, तीसरा है आपके लिए कौन सा? मुंगेली, चौथा है आपके लिए कौन सा? गौरेला पेंड्रा मरवाही, पांचवा है आपके लिए कौन सा? कोरिया, छठवा है आपके लिए कौन सा? सूरजपुर, और सातवां है आपके लिए कौन सा? बलरामपुर। आपको यहाँ पे ना दो चीजें और याद रखना है। पहला याद रखना है बलरामपुर और दूसरा याद रखना है सुकमा। ये ऐसे <coughs> क्या है, दो जिले हैं जो तीन राज्यों के साथ अपना सीमा बनाते हैं। तो अगर बलरामपुर को आप देखोगे तो बलरामपुर देखें सबसे पहले किसके साथ बना रहा था वो? उत्तर प्रदेश के साथ। उसके बाद किसके साथ बनाया वो? झारखंड के साथ। और अभी ये किधर बना रहा है? मध्य प्रदेश के साथ। तो आपको ये याद रखना है। उसके बाद याद रखना है सुकमा। सुकमा भी सबसे पहले किसके साथ बना रहा था? इधर से उड़ीसा के साथ। उसके बाद किसके साथ बना रहा है जी? नीचे में आंध्र प्रदेश के साथ। उसके बाद इधर किस, किसके साथ बना रहा है? तेलंगाना के साथ। समझे? तो आपको पूछता है कि छत्तीसगढ़ में कितने जिले हैं जो तीन पड़ोसी राज्यों के साथ अपना सीमा बनाते हैं? तो छत्तीसगढ़ में दो जिले हैं जो तीन राज्यों के साथ क्या बनाते हैं? सीमा बनाते हैं। क्लियर जी? प्रश्न यहाँ से भी आता है तो आपको क्लियर हो गया। उसके बाद देखिए दो जिला है तो तीन राज्य। आप ऐसे पूछेगा तीन जिला जो दो राज्यों के साथ क्या बनाया अपना सीमा। अब देखिए वो कौन कौन से जिले हैं, एक, दो और तीन। <clears throat> पहला आपको देखना, पहला इधर कौन सा था? बलरामपुर, तो तीन। उसके बाद याद रखना जसपुर। जसपुर यहाँ से कटा था क्या? ऊपर क्या है? झारखंड के साथ, और नीचे किसके साथ है? उड़ीसा। तो आपको याद रखना है सबसे पहले जसपुर। जसपुर किसके साथ है? पहला झारखंड के साथ है और दूसरा किसके साथ है जी? इधर से उड़ीसा। तो आपको याद रखना है उड़ीसा। उसके बाद चलना है किसके लिए? तेलंगाना, <clears throat> सॉरी बीजापुर।
तो बीजापुर जो है देखिए इधर सबसे पहले तो किसके साथ बना रहे हो, तेलंगाना, ऊपर किसके साथ बना रहे हो, महाराष्ट्र। तो आपको याद रखना है तेलंगाना, आपको याद रखना है क्या, महाराष्ट्र। उसके बाद तीसरा चलना है राजनांदगांव, तो आपको याद रखना है भाई राजनांदगांव। तो राजनांदगांव किसके साथ बना रहे हैं, मध्य प्रदेश, और आपको क्या महा सॉरी मध्य प्रदेश, और आपको याद रखना है महा महाराष्ट्र। तो ये है भाई छत्तीसगढ़ के तीन जिले दो राज्यों के साथ अपना सीमा बनाते हैं, और ये है क्या, दो जिले <clears throat> जो तीन राज्यों के साथ अपना क्या बनाते हैं, सीमा। तो आपका पेयर है भाई तीन और दो का, और दो और तीन का। अगर आपको तीन जिला देगा तो वो दो राज्यों के साथ अपना सीमा बनाएगा, और अगर दो जिला देगा तो वो तीन राज्यों के साथ अपना क्या बनाएगा, सीमा। ठीक है जी, तीन जिला दो राज्यों के साथ, दो जिला तीन राज्यों के साथ अपना क्या बनाएगा, सीमा बनाएगा। तो ये था भाई, यहाँ से आपको प्रश्न ऐसे कॉम्प्लिकेटेड वाले बनते हैं। क्लियर, आगे बढ़े क्या। <coughs> अगला, अक्षांश रेखा राज्य के कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो आपको तो यहाँ से चार पांच प्रश्न बनते हैं, सबके सबको याद रखना। सबसे पहले इसका आंसर है क्या, तीन जिलों के साथ, पांच को छोड़ देना आपके लिए <coughs> वो है भाई ट्रिक, तीन पाँच सात नौ, आपको क्या है एक एक के छोड़ में अपन क्या किए इसको याद करना है। तो तीन में क्या है आपके लिए अक्षांश रेखा, आपको याद रखना है, पांच पांच छोड़ देना, सात याद रखना आईएसटी, ठीक है जी, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, या फिर इसे बोलते हैं क्या, भारतीय समय मानक रेखा। तो आपको याद रखना इंडियन स्टैंडर्ड जो टाइम लाइन होता है उसको। उसके बाद नौ में याद रखना क्या, ये था पहले भू आवेष्टित जिला। आप अगर पुराना बुक पढ़ रहे होगे तो आपके लिए भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितना होगा, नौ, लेकिन अब ये बदल गया है भाई, अब ये हो गया है क्या दस। तो दस के साथ चलेंगे, देखेंगे दसवां कौन सा बना है। क्लियर जी, तो आपको तो अभी चलना है क्या अक्षांश रेखा के लिए कि छत्तीसगढ़ में कितने आपके जिलों के साथ क्या होता है अक्षांश रेखा गुजरता है कितने जिलों में। तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या बनाना पड़ेगा, मैप बनाना पड़ेगा। आप बना लो क्या सरगुजा, तो सरगुजा का जो ऊपर का तीन जिला है, सीधा सीधा बात यही है, कौन कौन सा, इधर आपके लिए कोरिया, दूसरा याद रखना है आपको क्या सूरजपुर, और तीसरा याद रखना है क्या बलरामपुर। तो तीन जिलों में गुजरता है। पहला आपके लिए कौन सा कोरिया, दूसरा याद रखना है आपके लिए कौन सा सूरजपुर, और तीसरा याद रखना है आपको क्या बलरामपुर ऊपर के। सीधा सीधा बात है भाई, ऐसा आपको हर एक चीज डायग्राम से पढ़ना है, आप किसी भी चीज को रट नहीं सकते, पहले से बता दे रहे हैं। क्लियर जी, आपको आगे चले क्या, <clears throat> उसके बाद क्या बोल रहा है, आईएसटी। तो आईएसटी कितना है, सात। तो आपको ना इसको संभाग में तोड़ना पड़ेगा ऐसे। तो मैं इसको कैसे तोड़ दिया हूँ, दो दो और तीन करके। अगर सात को आप तोड़ोगे तो दो दो तीन करके। तो आपको याद रखना है पहले कोरिया, कोरिया सॉरी सरगुजा संभाग। तो सरगुजा संभाग में दो जिले, पहले कौन सा है कोरिया और दूसरा है कौन सा, सूरजपुर। उसके बाद याद रखना कौन सा, बिलासपुर संभाग। बिलासपुर संभाग में को से कोरिया और क से याद रखना कोरबा। उसके बाद याद रखना आपको जांजगीर चांपा, जेसी का मतलब है जांजगीर चांपा। उसके बाद दुर्ग संभाग छोड़ दो, दुर्ग संभाग में नहीं मिलता। चौथा संभाग के लिए चलो, चौथा संभाग कौन सा आपके लिए, रायपुर। तो रायपुर में आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले बलौदा बाजार, उसके बाद याद रखना है क्या, महासमुंद, उसके बाद याद रखना है आपको गरियाबंद। ये तीनों जगह से आईएसटी लाइन चलता है। तो आईएसटी जो लाइन है आपके लिए, ये सात जगह से इंडियन स्टैंडर्ड जो टाइम लाइन होता है छत्तीसगढ़ के सात जिलों के साथ क्या करता है, वो गुजरता है सात जिलों से। तो पहला है कोरिया, दूसरा सूरजपुर, तीसरा कोरबा, चौथा जांजगीर चांपा, पांचवा बलौदा बाजार, छठवां आपके लिए महासमुंद और सातवां क्या है आपके लिए गरियाबंद। अगर आपको पूछा जाएगा कि कर्क रेखा <coughs> और आपके लिए आईएसटी लाइन, कर्क रेखा और आईएसटी लाइन दोनों कोई एक दूसरे को काटती है, प्रतिच्छेद करती है, या इसी बोलेगा इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट करती है, कहाँ करती है, तो आपको याद रखना भाई कोरिया जिला, और इसी में एक तहसील पड़ता है सोनहट तहसील। क्लियर जी, आपको आंसर ये लेना है, अगर वो पूछेगा तो, नहीं पूछेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, तो आपको चीजें ऐसे याद रखनी है। क्लियर, भू आवेष्टित जिला के लिए एक नया प्रश्न बनाए हैं तो अपन उसके लिए चलेंगे। क्लियर, देखिए भाई क्या पूछ रहा है, छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय विस्तार निम्न में से कौन सा है। यहाँ आपको विकट कंफ्यूजन होता है, आप एक डेटा रट लेते हो, क्या होता है सत्रह छियालीस और चौबीस पाँच, ये याद कर लेते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। आपको कंफ्यूजन होता है कि सर ये उत्तरी अक्षांश से दक्षिणी अक्षांश आता है कि उत्तरी अक्षांश से उत्तरी अक्षांश में रहता है। ठीक है जी, या उत्तरी देशांतर लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है आपको। आगे चले क्या, <clears throat> ये आपके लिए अक्षांश होना चाहिए भाई, अब देखिए, ठीक है, क्या होता है, उत्तरी अक्षांश से दक्षिणी अक्षांश या उत्तरी अक्षांश से उत्तरी अक्षांश। देखिए इसको आपको समझना पड़ेगा कॉन्सेप्ट से। अगर आप पृथ्वी देखोगे ग्लोब, ये आपके लिए बना क्या ग्लोब। अगर आप ग्लोब को तोड़ोगे ऐसा <coughs> तो भारत किस साइड है, उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है। अगर इसको काट दोगे यहाँ से, ये आपके लिए क्या हो जाएगा, पश्चिमी देशांतर, ये हो जाएगा आपके लिए पूर्वी देशांतर, ये हो गया उत्तरी गोलार्ध, ये हो गया आपके लिए क्या, दक्षिणी गोलार्ध। चूंकि आपको <clears throat> जो भारत है वो इस साइड पड़ता है ऐसा, तो आपको ये देखना है। चूंकि भारत कहाँ पड़ रहा है, उत्तरी गोलार्ध में पड़ रहा है। अगर आप भारत का अक्षांशीय विस्तार देखेंगे ऐसा ये, तो अगर आप इधर देखें, ये थोड़ा ऊपर है भाई, ऐसे ना मेरे से गलती से हो गया, वो इशार सर आपको अच्छा से बताते हैं। देखिए ठीक है, मैं आपको सीधा इसके और इसके बारे में बता रहा हूँ। ये हमारे लिए क्या है, लगभग आठ डिग्री चार मिनट है क्या, और ये क्या है सैंतीस डिग्री छः मिनट है कि नहीं है जी। इधर आपके लिए क्या पड़ता है, अड़सठ डिग्री सात मिनट, और इधर सॉरी सात मिनट, और इधर आपके लिए क्या पड़ता है, ninety seven degree twenty five minute, ऐसे पड़ता है कि नहीं पड़ता, यही होता है ना आपके लिए। तो देखिए ये आठ से ऊपर है, मतलब ये हमारे लिए जीरो डिग्री है, तो जीरो के ऊपर है मतलब हम लोग आठ में हैं, और ये यहाँ से चालू होगा एक से, और ये हमारा कितना है सिक्सटी एट, तो हम लोग पढ़ते हैं इस साइड, तो ये इस साइड है मतलब क्या है, हम लोग उत्तर सॉरी ये इधर उत्तरी गोलार्ध में, चूंकि भारत क्या है उत्तरी गोलार्ध में, तो अगर हम लोग उत्तरी गोलार्ध में है ना, तो हमेशा हमारा अगर हम लोग अक्षांशीय विस्तार चले, चाहे हम लोग किस में इधर ऊपर से नीचे चले चाहे नीचे से ऊपर चले, कोई दिक्कत नहीं भाई, हमेशा क्या बोला मैं, हमेशा हम किस में रहेंगे, उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध का मतलब ये होता है हम हमेशा किस में रहेंगे, उत्तरी अक्षांश। तो हमको याद रखना है क्या, हम किस में रहेंगे, हमेशा उत्तरी अक्षांश। जब भारत उत्तरी अक्षांश में है मतलब छत्तीसगढ़ भी उत्तरी अक्षांश में होगा, कोई दिक्कतें नहीं। उसके बाद देखना ये आप <coughs> आपके लिए क्या है, पूर्वी देशांतर, तो हम हमेशा किस में रहेंगे, पूर्वी देशांतर में। उससे मैटर नहीं करता भैया कि हम इस साइड से इस साइड आ रहे हैं या इस साइड से इस साइड, मतलब इधर अगर कन्याकुमारी है, ठीक है, और आपके लिए कौन है, इंदिरा कॉल है, तो आपके लिए इंदिरा कॉल हो चाहे आपके लिए कन्याकुमारी है, आप अगर नीचे से ऊपर जा रहे हो या ऊपर से नीचे जा रहे हो, आप हमेशा याद रखना भैया, अगर आप उत्तर में हो तो उत्तरी गोलार्ध में हो, तो चाहे आप ऊपर से नीचे जाओ चाहे नीचे से ऊपर आओ, आप हमेशा किस में रहोगे, उत्तरी गोलार्ध। अगर हम लोग कहाँ चल रहे हैं, इधर, इस साइड से, ये क्या है आपके लिए गुजरात है ना जी, गुहार मोती। तो गुहार मोती से अगर आप किबितू तक जा रहे हैं उससे कोई मतलब ही नहीं करता, कोई मैटर ही नहीं करता। अगर आप यहाँ से यहाँ जा रहे हो चाहे यहाँ से यहाँ चल रहे हो, हमेशा आपको याद रखना आप किस में हो, पूर्वी देशांतर में। तो आपको आंसर चाहे वो भारत के परिप्रेक्ष्य में पूछे चाहे वो छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में पूछे, आपको याद रखना आप हमेशा उत्तरी अक्षांश में रहोगे और पूर्वी देशांतर में रहोगे। क्लियर जी। अब चलते हैं हमारे प्रश्न के लिए। प्रश्न में क्या पूछा था, छियालीस डिग्री सॉरी छियालीस डिग्री सॉरी सत्रह डिग्री छियालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से चौबीस डिग्री पाँच मिनट आपके लिए क्या दक्षिणी अक्षांश। उसके बाद क्या लिखा है, सत्रह डिग्री छियालीस मिनट से लेकर चौबीस डिग्री आपके <coughs> पाँच मिनट उत्तरी अक्षांश। तो हमेशा याद रखना हम उत्तरी अक्षांश से कहाँ चलेंगे, उत्तरी अक्षांश के लिए। तो ये हमारे लिए आंसर सही रहेगा। आपको लिखा है क्या, 80 डिग्री 15 मिनट से चौरासी डिग्री 25 मिनट। तो हमेशा याद रखना हम पूर्वी देशांतर से पूर्वी देशांतर रहेंगे। लेकिन अभी इसमें पूछा क्या है, अक्षांशीय विस्तार। तो अक्षांशीय विस्तार के अनुसार से ऑप्शन बी सही है। अगर आपको पूछता क्या पूर्वी देशांतर या फिर आपको पूछता क्या देशांतरीय विस्तार, तो अगर आपको पूछता ना जी देशांतरी विस्तार क्या है, तो आपके लिए ऑप्शन डी सही रहता। क्लियर, आपको चीजें क्लियर हुई। तो ऐसा है भाई, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि सर उत्तर से दक्षिण जा रहे हैं कि दक्षिण से उत्तर जा रहे हैं। आप हमेशा उत्तरी अक्षांश में रहोगे, आप हमेशा पूर्वी देशांतर में रहोगे। क्लियर, आगे बढ़े क्या। <coughs> देखिए अगला याद रखना, राज्य का <coughs> नवीनतम भू आवेष्टित जिला क्या है। अब आपको तो पहले समझना पड़ेगा ये भू आवेष्टित जिला होता क्या है। ठीक है जी, भू आवेष्टित जिला क्या होता है भाई, एक आपके लिए सीमा होता है, एक आपके लिए थली सीमा होता है और दूसरा होता है आपके लिए क्या, जलीय सीमा। थली सीमा मतलब क्या बोलता है कि आपका कोई भी क्या है पड़ोसी राज्य नहीं होना चाहिए। दूसरा आपके लिए जलीय सीमा से मतलब है कि आपका समुद्री सीमा नहीं होना चाहिए। अब ये क्या चीज है समझिए, छत्तीसगढ़ का क्या कोई समुद्र आसपास में पड़ता है क्या? नहीं पड़ता भाई। तो ये वाला तो खत्म हो गया कि हमारा कोई क्या नहीं है, समुद्री सीमा नहीं है। क्लियर। दूसरा बोल रहा है पड़ोसी राज्य, तो अभी देखे हो छत्तीसगढ़ के सात पड़ोसी राज्य जो किसी न किसी जिलों के साथ क्या करते हैं, अपना संबंध बनाते हैं। लेकिन इसमें अभी भी कुछ जिले बचे हुए हैं जो किसी भी आपके राज्य के साथ अपना क्या नहीं बनाते, बाउंड्री नहीं बनाते। देखिए वो कौन कौन से जिले, देखिए, अच्छा सॉरी आगे बढ़ता हूँ, पहले एक हाथ और बना ले।
देखिए ये आपको कुछ नहीं करना है, पहले तो संभाग का नाम लिखना है, एकदम आसान है, इसका ट्रिक याद करना बिकट सरल है। <clears throat> देखिए सबसे पहले आपको याद रखना है क्या, सरगुजा, यहाँ पर लिख दे संभाग। उसके बाद क्या याद रखना है हमको, बिलासपुर संभाग। उसके बाद क्या याद रखना है, पहला आपके लिए सरगुजा, दूसरा बिलासपुर, तीसरा याद रखना है हमको क्या, दुर्ग संभाग। उसके बाद चलना है किसके लिए, रायपुर, और अंत में याद रखना है हमारे लिए कौन सा, बस्तर संभाग। <clears throat> देखिए अब आपके लिए ट्रिक है एकदम आसान सा, आपको याद रखना है क्या, सरगुजा संभाग में आपके लिए एक भू आवेष्टित जिला है, दूसरा आपको याद रखना है क्या, बिलासपुर में दो, दुर्ग में आपके लिए तीन है, रायपुर में दो है और बस्तर में एक। तो आप ऊपर से नीचे चलोगे एक दो तीन, नीचे से ऊपर चलो एक दो तीन, तो टेंशन ही नहीं है। लेकिन आपको याद होना चाहिए भाई, ये आपके लिए पहला संभाग है, ये दूसरा संभाग है, दुर्ग आपके लिए तीसरा संभाग है, रायपुर आपके लिए चौथा संभाग है <clears throat> और अंत में याद रखना है क्या कि आपके लिए जो बस्तर है वो अंतिम संभाग है। क्लियर। आप देख रहे हैं क्या सरगुजा में एक, तो सरगुजा में यही वस्तु दिख रहा है ना जो किसी के साथ अपना क्या नहीं बना रहा है सीमा, क्योंकि इधर आप देख चुके थे ये क्या था, जसपुर, बलरामपुर, सूरजपुर, कोरिया। तो <clears throat> कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर किसके साथ अपना सीमा बनाता था, इधर मध्य प्रदेश के साथ। इधर आपका बलरामपुर, बलरामपुर किसके साथ बनाता था, यूपी के साथ, साथ में आपका किसके साथ बनाता था। तो आपके लिए बच गया ये देखिए एकदम बीचों बीच। उसके बाद आपके लिए ये है, ये है, आपके लिए देख रहे हो ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, <clears throat> उसके बाद नीचे में ये है। तो पहले याद रखना सरगुजा संभाग, सरगुजा संभाग में अपना खुद क्या है, सरगुजा है भाई। सरगुजा संभाग का सरगुजा जो जिला है वो भू आवेष्टित जिला है, जिसका ना कोई समुद्री सीमा है ना कोई पड़ोसी राज्य के साथ अपना सीमा है। उसके बाद चलते हैं बिलासपुर के लिए। आप किसी दिमाग में घंटी बजा होगा कि सर <clears throat> बिलासपुर में तीन आपके लिए भू भू आवेष्टित क्या संभाग है। हाँ भाई आप सही हो, बताऊंगा लेकिन धीरे से, मेरा ट्रिक आप पढ़ते चले। आपको चलना है क्या बिलासपुर, तो बिलासपुर को याद रखना है क्या आपके लिए कोरबा, और कोरबा के साथ चलना है आपके किसके लिए, जांजगीर चांपा। <coughs> क्लियर जी। तीसरा याद रखना दुर्ग, तो दुर्ग में याद रखना बाहुबली और आपको याद रखना है देवसेना। तो आपको बी से याद रखना है सबसे पहले क्या, बेमेतरा, उसके बाद डी से याद रखना है दुर्ग, उसके बाद याद रखना है आपको क्या, बालोद। तीन आपको भू आवेष्टित जिला मिलेगा। <clears throat> उसके बाद चलना है रायपुर, तो रायपुर में भी आपको कौन मिलेगा, बाहुबली, मतलब आपको याद रखना है क्या, बलौदा बाजार।
और आपको याद रखना है क्या, रायपुर। तो आपको याद रखना है बलौदा बाजार, आपको याद रखना है रायपुर, लास्ट में याद रखना है क्या, बस्तर। तो बस्तर में आपको एकमात्र है कौन सा, दंतेवाड़ा। <clears throat> अब बात पूछा तो क्या था आपके प्रश्न में, नवीनतम भू आवेष्टित जिला कौन सा है। अब देखिए इसमें कुछ फिर आपके आपको देखो अभी 28वां जिला कौन सा बना है आपके लिए, जो नवा जिला है, नवीनतम जिला है, ये है हमारे लिए कौन सा, गौरेला पेंड्रा मरवाही। लेकिन गौरेला पेंड्रा मरवाही किससे अलग होके बना है, बिलासपुर से। बिलासपुर से अलग हुआ है ना भाई, ये ये है आपके लिए बिलासपुर और ये है क्या, गौरेला पेंड्रा मरवाही। चूंकि पहले बिलासपुर जो है मध्य प्रदेश के साथ अपना सीमा बनाता था, लेकिन अब बिलासपुर से क्या अलग हुआ है, गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो आपके लिए जो दसवां क्या बना है, भू आवेष्टित जिला, या इसी को इंग्लिश में बोलते हैं लैंड लॉक एरिया। तो जो लैंड लॉक जो डिस्ट्रिक्ट बना है या आपके लिए भू आवेष्टित जिला बना है, वो है आपके लिए कौन सा, बिलासपुर। तो आपको याद रखना आपके पास <clears throat> राज्य में भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितनी है, दस। आपको याद रखना कौन, दसवां, दसवां कौन सा है आपके लिए, बिलासपुर, या यही है नवीनतम। <clears throat> और आपको एक चीज और बता रहा हूँ, आप अभी रिसेंट का बुक खरीदोगे और रिसेंट बुक खरीदोगे ना, उसमें आपको आंसर देगा शक्ति। अरे भैया अभी तेईस जिले नहीं बने, सॉरी तैंतीस जिले नहीं बने, ये प्रभावी नहीं हुए। अभी आपके पास टोटल कितने जिले हैं, अट्ठाईस जिले। अट्ठाईस जिले में अभी आपके पास नवीनतम जो आपके लिए भू आवेष्टित जिला है वो बिलासपुर है। जब ये जिले क्या हो जाएंगे, प्रभावी होंगे, तब आपके लिए शक्ति बनेगा नया भू आवेष्टित जिला, और भू आवेष्टित जिलों में एक और नंबर बढ़ जाएगा, मतलब वो दस से कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। लेकिन अभी वर्तमान में भू आवेष्टित जिलों की संख्या दस है, नवीनतम या फिर दसवां भू आवेष्टित जिला आपके लिए कौन सा है, बिलासपुर है। क्लियर जी, मेरा काम है बताने का, आप जानो काम जानो। क्लियर, आगे बढ़े क्या, आगे बढ़े। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको क्या देखना है, राज्य में कुल कितने सांसद हैं, आप बताइए, कमेंट करके बताइए। पूछता है छत्तीसगढ़, विकट सरल सवाल है। <coughs> ग्यारह, चौदह, सोलह और नब्बे, यहाँ से आपको चार प्रश्न बनने वाला है, चारों को देखते हैं। सबसे पहले तो याद रखना कि ग्यारह है, लेकिन ग्यारह क्या है, लोकसभा सांसद।
पूछा है कुल, तो कुल कितने हैं हमारे पास? सोलह। तो आपके लिए आंसर कौन सा है? सी, क्योंकि हमारे पास पांच क्या है जी, राज्यसभा, राज्यसभा सांसद भी हैं। तो आपको याद रखना राज्यसभा सांसद आपके पास पांच जन है, तो पांच और ग्यारह, तो इसमें कुल सांसद पूछा था। आप जब भी प्रश्न को पढ़े तो बहुत ध्यान से पढ़े, कुल सांसद लिखा था तब अपन क्या लेंगे? सोलह। अगर यहीं पे लिखता लोकसभा सांसद तब अपन क्या लेते? ग्यारह। अगर पूछता राज्य में राज्यसभा सांसद तो आप लिखते कितना? पांच। क्लियर जी? आपको याद रखना चौदह, चौदह आपके पास नगर निगम है, <coughs> मतलब चौदह क्या रहेंगे? महापौर रहेंगे, जो हेड रहेंगे। आपको चार जगह के महापौर का कमेंट करके नाम बताना है आपको, जहां पे अभी रिसेंटली चुनाव हुआ। आप गूगल से सर्च करें आपको सब चीज़ देगा, इसलिए बोल रहा हूँ भाई मैं पढ़ा दूंगा आपको चीज़ें, बस ऐसे देख के टाप देते हो, आपका दिमाग नहीं लगता भाई। जब आप किसी चीज़ों को सर्च करके देखोगे मेहनत लगता है, और आदमी जिसमें जांगर लगता है ना उसमें उसको वैल्यू करता है, उसको महत्व देता है। तो आपको याद रखना है सबसे पहले तो कौन सा, बिरगांव नगर निगम, आपको याद रखना है चरौदा नगर निगम, आपको याद रखना है भिलाई, और आपको याद रखना है क्या, रिसाली। ये याद रखना है रिसाली ही आपके लिए क्या है, चौदहवां नगर निगम है और पहली बार चुना हुआ है यहीं पे, तो आपको ये सही जोड़ी में पूछ सकता है। तो आपको ये चारों में से एक ऑप्शन रहेगा जो सही जोड़ी में आपको पक्का देगा। तो आपको ये चारों जगह के नगर निगम के महापौर का नाम तैयार करना है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, सोलह, तो सोलह आपके लिए आंसर था। आपको पूछेगा राज्य में टोटल कितने निर्वाचित सांसद, सॉरी निर्वाचित विधायक हैं, या फिर आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ में टोटल विधानसभा सीटों की संख्या बताए, तो यहाँ पे है भाई नब्बे विधानसभा सीट, जहाँ से नब्बे जन जो विधायक है वो क्या होते हैं, निर्वाचित होते हैं। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न अपन देखते हैं। <coughs> राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? अब देखिए ये है हमारे लिए कितना, 135, 192। याद नहीं होगा तो मैं तो ऐसे लिख दिया था सीधा, सौ सौ एक ठो डब्बा बना दिया था, 135, 192। आपको कंफ्यूजन होता है इन 98 में 192 में, तो आपके लिए ऑप्शन नंबर बी है भाई। क्लियर? आगे चले क्या, आपको याद रखना क्या बोल रहा है, कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है। तो भाई ये कुल क्षेत्रफल है ना, तो कुल क्षेत्रफल कितना है, तो ये है 135, 192। याद रखना देश का दसवां बड़ा राज्य है छत्तीसगढ़। अगर आपको पूछेगा देश में कुल बड़े बड़े आपके पास क्या क्षेत्रफल वाले राज्य हैं, तो छत्तीसगढ़ कितना नंबर आता होगा क्षेत्रफल के अनुसार या अकॉर्डिंग टू एरिया? तो अकॉर्डिंग टू एरिया देखोगे तो कितने नंबर में है, दसवां नंबर में। क्लियर। आगे चले क्या जी, आपको याद रखना five nine seven seven two ये है हमारे यहाँ वन क्षेत्रफल। जितना आपके पास 135 192 स्क्वायर किलोमीटर है, इसका 59772 जो स्क्वायर किलोमीटर है वो हमारे पास क्या है, वन क्षेत्रफल है। कितना परसेंट है भाई, 44.21% बताया था क्या। इसके हिसाब से हम देश में कितने नंबर में है, थर्ड नंबर में। आप अगर मेरे पहले पढ़े होगे ऑफलाइन, मैं आपको फोर्थ बताता था, लेकिन लॉकडाउन के बाद वो आंसर क्या लेता है, थर्ड लेता है, और तीन बार वो थर्ड लिया है। इसलिए मेरे को बताना पड़ रहा है कि छत्तीसगढ़ अब वन क्षेत्रफल में कितने नंबर में आ गया, तीसरा। पहले मैं इसी को चौथा पढ़ाता था। क्लियर। आगे चले क्या, <coughs> याद रखना है क्या, five seven one seven ये आपके लिए काम का नहीं है। क्लियर जी। तो आप ऑप्शन बी के साथ चले। अगला अगला प्रश्न चल रहे हैं हम लोग किसके लिए, छत्तीसगढ़ को स्वतंत्र संभाग का दर्जा कब प्राप्त हुआ। यहाँ से भी आपको पांच चार क्वेश्चन बन रहे हैं। सबसे पहले तो आपको याद रखना है 1861, पहले तो ये आपके लिए आंसर हो जाएगा 1862। आपको याद रखना है 1861 मध्य प्रांत एवं बरार का गठन। मध्य प्रांत और बरार का गठन कब हुआ ये आपको बार बार पूछता है, इसलिए क्योंकि जो मध्य प्रांत और बरार था ये बेसिकली क्या था, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आपके लिए छत्तीसगढ़, ये तीन इसमें क्या थे, मुख्य राज्य थे जो मध्य प्रांत और बरार का क्या करते थे जी, गठन करते थे। तो ये क्या था आपके लिए, जो छत्तीसगढ़ है इसी का हिस्सा था, इसीलिए आपको पूछता है कि मध्य प्रांत और बरार का गठन कब हुआ है, कई बार पूछा है प्रश्न में। दूसरा आपको याद रखना, छत्तीसगढ़ स्वतंत्र संभाग का दर्जा कब प्राप्त हुआ, 1862। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ स्वतंत्र संभाग बना। अब जब संभाग बनता है तो जिले बनते हैं, तो आपको याद रखना 1862 तक छत्तीसगढ़ में तीन जिले थे। मैंने आपको ये प्रश्न पूछा था कि वो कौन तीन से जिले हैं, कुछ बच्चों ने रिप्लाई भी किया था, आप भी रिप्लाई करके बताएं। अगर पिछले बार आपको नहीं दिए होंगे तो इस बार मैं चाहूँगा कि आप इसको रिप्लाई करके बताएं। पूछता है छत्तीसगढ़। आगे चले क्या जी, आपको याद रखना 1865। तो 1865 में क्या हुआ था <clears throat> आपके लिए क्या होता, जनसंख्या बहुल क्षेत्र को, बाहुल्य क्षेत्र को रियासत का दर्जा मिला था भाई। रियासत का क्या मिला था? दर्जा। रियासत मतलब क्या है? जहां राजा बैठता था और उसको क्या बोलते थे? राजा बोलते थे, वो प्रशासन करते थे। तो छत्तीसगढ़ में टोटल कितने रियासत हैं भाई, या कितने रियासत थे भाई? चौदह रियासत थे, जो कब घोषित हुए? 1865 में। क्लियर जी। इसमें भी क्या हुआ था आपके पास? <clears throat> नौ क्या थे? हिंदी भाषी थे, और आपके लिए क्या पांच उड़िया भाषी थे। उड़िया भाषी बता रहा हूं कारण, क्योंकि 1905 में वो जुड़ेगा। आपको ये पूछा जाता है छत्तीसगढ़ का वर्तमान भौगोलिक स्वरूप कब प्राप्त हुआ, ये प्रश्न आपको पूछता है कब प्राप्त हुआ। तो आपको याद रखना है भाई, जब 1905 में क्या हुआ था, बंगाल विभाजन हुआ था। तो 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ था तो उस टाइम पे ये जो आपके लिए पांच उड़िया भाषी आपके पास क्या थे जी, रियासत थे, उनको दे दिया गया किसको, उड़ीसा को। वहां से अपन पांच हिंदी भाषी क्या लिए, रियासत लिए। और छत्तीसगढ़ में जो आपके लिए सरगुजा संभाग जो दिखता है वो बेसिकली हमको कब मिला था, 1905 में। तो अभी जो वर्तमान आपको छत्तीसगढ़ दिखता है वो वर्तमान छत्तीसगढ़ आपको कब मिला था, 1905। तो आपको याद रखना है, ये प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ का वर्तमान भौगोलिक जो स्वरूप है वो आपको कब प्राप्त हुआ था, 1905 में प्राप्त हुआ था, बंगाल विभाजन के समय प्राप्त हुआ था। क्लियर जी। ये आपको <coughs> अब आपको से मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूँ कि छत्तीसगढ़ के प्रथम स्वप्न दृष्टा, ये प्रश्न आपको पूछा हुआ, मैं पढ़ाया हूँ प्रश्न, स्वप्न दृष्टा कौन है, प्रथम संकल्पकार कौन है, और छत्तीसगढ़ के गांधी किसको बोलते हैं। ये तीनों एक ही नाम है और तीनों ने ही क्या किया था, इनको ही छत्तीसगढ़ का गांधी बोला जाता है, <clears throat> प्रथम स्वप्न दृष्टा बोला जाता है, छत्तीसगढ़ के पहले संकल्पकार कहा जाता है, जिन्होंने क्या किया था, छत्तीसगढ़ का जो पहली बार सोचा था कि हमारा अपना खुद का क्या होना चाहिए, छत्तीसगढ़ होना चाहिए। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगले प्रश्न के लिए, लास्ट प्रश्न के लिए चलते हैं। क्या बोल रहा है, <clears throat> राज्य में राज्य के कुल सॉरी राज्य में मुख्य न्यायाधीश निम्न में से कौन है।
अरूप कुमार गोस्वामी, अशोक जुनेजा जी, सर्जियस मिंज और पी दयानंद। यहाँ चार आपके लिए ऑप्शन है, चार आपके लिए प्रश्न है। सबसे पहले तो आप <coughs> ऑप्शन ले लेते हैं क्या, अरूप कुमार गोस्वामी, ये आपके लिए क्या है अभी <coughs> वर्तमान बिलासपुर आपके लिए जो हाई कोर्ट है वहाँ टोटल जितने जज है उन सब जजों के मुखिया हैं, उन्हीं को बोला जाता है क्या, मुख्य न्यायाधीश। तो राज्य के मुख्य न्यायाधीश कौन है आपके लिए, अरूप कुमार गोस्वामी। आपको जब पेपर हार्ड होगा ना तो आपको एक नया चीज पूछेगा कि इसका क्रम बताएं। क्लियर जी, आप क्रम सर्च करें और मेरे भी कमेंट करके बताएं, मैं भी तो देखूं आप सोझे सोझे क्या करते हो, चीज़ों गपागप खा देते हो कि कुछ मेहनत भी करते हो। तो आपको गपागप खाना नहीं है भैया, थोड़ा सा मेहनत करना है और कुछ चीज़ों को आपको बांटना है। तो आपको याद रखना अरूप कुमार गोस्वामी। दूसरा याद रखना है आपको क्या, अशोक जुनेजा जी, ये आपके लिए क्या है, राज्य के पुलिस महानिदेशक हैं। तो आपको ये याद रखना, इसका भी आपको क्रम बताना है, पुलिस महानिदेशक का क्रम आपको याद रखना। सर्जियस मिंज ये आपके लिए क्या है, वर्तमान <coughs> वित्त आयोग है, उसके क्या है, अध्यक्ष है भाई। इनका भी आपको क्रम बताना है। आप अगर पीएससी या व्यापम का तैयारी करते हो और पेपर आपके लिए हार्ड होता है, आपको फलाना डायरेक्ट नाम दे देगा, इसका क्रम पूछ देगा, तब तो आप जय माता दी। तो आपको ऐसे जय माता दी नहीं होना है भाई, आपको थोड़ा पहले से तैयार होना है कि पेपर आपको पूछता कैसे है। उसके बाद याद रखना पी दयानंद, हो सकता है आपको ये चीज़ पूछ दे अभी, इसलिए क्योंकि अभी नया चेंज हुए हैं। तो आपको याद रखना पी दयानंद आपके लिए क्या है जी, नए <coughs> मुख्य चुनाव पदाधिकारी पदाधिकारी हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है कौन कौन, पी दयानंद नए मुख्य चुनाव पदाधिकारी। आपको दो लोग को और याद रखना है कि राज्य का मुख्य सचिव कौन है। आप मेरे कमेंट करके बताएं, आपको हमेशा ये चीज़ें अपडेट करनी है, ये बोल रहा हूँ। उसके बाद <clears throat> हमको याद रखना राज्य के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है। आपको ये जो छह चीज है हमेशा याद होना चाहिए। और छह चीजों में किसका, अरूप कुमार गोस्वामी का, अशोक जुनेजा जी का और आपके लिए जो मुख्य सचिव है, इन तीनों का आपको क्रम याद होना चाहिए भाई। ये आपको क्रम कई बार पूछ देता है जब पेपर हार्ड होता है, तो इसका क्रम, इसका क्रम और आपके लिए इसका क्रम, ये तीनों का आपको क्रम याद रखना है। क्लियर जी? तो मैंने कोशिश किया था कि एक सामान्य परिचय के रूप में जितनी चीज़ों का मैं समावेश कर पाऊँ कर पाऊँ और आपको चीज़ों को समझा पाऊँ। क्लियर जी? तो ये था आपके लिए छत्तीसगढ़ का एक सामान्य परिचय। क्लियर?
तो ये था हमारे लिए अब तक का। मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो में जो रहेगा आपके लिए छत्तीसगढ़ पंचायती राज से। क्लियर जी? हो सकता है किसी के गुर्दा, फेफड़ा, किडनी ये सब में दर्द चालू हो गया होगा कि सर हमको आप पंचायती राज नहीं पढ़ा रहे हो, तो अगले वीडियो में पढ़ेंगे हम लोग क्या, पंचायती राज। क्लियर जी? तो आप COCO के साथ पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।